श्री देवी के साथ काम ना कर पाने का रानी मुखर जी को है मलाल कहा बचपन से उनकी फ्यान रही हूँ हिंदी सिनेमा जगत में एक के बाद एक महिला प्रदान फिल्मों में नजर आ रही रानी मुखरजी जल्द ही सिनेमा घरों में अपनी फिल्म मरदानी दो के साथ दस्तक देने वाली है रानी मुखरजी आज इंडिस्ट्री में उस मकाम पर पहुँच चुकी है जहां युवा अभिनेत्रिया उनके साथ काम करने का सपना संजोती है हाला कि बहुत कम ही लोगों को पता होगा कि रानी को आज भी अपनी खुचपन सदीदी अभिनेत्रियों के साथ काम ना कर पाने का मलाल है रानी मुखर जी ने प्रोफेसर म्यूजिक काउंटर डाउन में इस बात का खुलासा किया है शो में रानी ने अपने बचपन, अपने सपनों और आकांगशाओं के बारे में बात की अपनी पहली ही फिल्म से अपनी छाप छोड़ने वाली रानी ने सिनेमा जगत के दिगज कलाकारों के साथ काम किया है हाला कि रानी मुखर जी अब भी अपने कई चहेते कलाकारों के साथ काम नहीं कर पाई है इंडस्ट्री के अपने पंसदीदा कलाकारों के बारे में पूछे जाने पर रानी ने कहा मैं श्री देवी के साथ काम करना चाहती थी हाला कि अब वे हमारे बीच नहीं है बचपन से मैं उनकी फैन रही हूँ और मैंने उनके साथ काम करने का मौका खोद दिया हाला कि मैं उम्मीद करती हूँ कि मुझे भविश्य में रिखा जी के साथ काम करने का मौका मिलेगा वह मेरी पंसदीदा कलाकारों में एक है गौर तलब है कि रानी मुखर जी इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म मरदानी 2 के प्रमोशन में व्यस्थ है इस फिल्म में वेर इंस्पेक्टर शिवानी शिवाजी रॉय की भूमिका अदा कर रही है यह फिल्म साल 2014 में रिलीज हुई फिल्म मरदानी का ही सीक्वल है फिल्म पनिर्देशन गोपी पुथरन ने किया है यह फिल्म 13 दिसंबर 2019 को रिलीज हो रही है